किसानों के लिए इस वर्ष सोयाबीन के भाव घाटे का सौदा हो गए हैं। पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष सोयाबीन के भाव लगभग 1000 से 1500 रुपये प्रति क्विंटल चल रहे हैं। कई किसानों ने सोयाबीन रोक रखी है, लेकिन भाव नहीं मिलने के कारण बेच नहीं पा रहे हैं। सोयाबीन के भाव को लेकर आने वाला समय भी अनिश्चितता भरा है। व्यापार विशेषज्ञ सोयाबीन भाव को लेकर कुछ भी कहने से इनकार कर रहे हैं। मार्च अप्रैल में सोयाबीन के भाव बढ़ने की हल्की संभावना बनी है, हालांकि उस दौरान भाव कितने बढ़ पाते हैं यह निश्चित नहीं है। वर्तमान में आलम यह है कि सोयाबीन के भाव समर्थन मूल्य से नीचे हो गए हैं। सोयाबीन प्लांटों के भाव ही समर्थन मूल्य के करीब हो गए हैं, जिसके कारण मंडियों में सोयाबीन के भाव में लगातार गिरावट हुई। सोयाबीन के भाव विदेशी बाजार पर निर्भर हैं। सप्ताह के शुरुआत में ही विदेशी बाजारों में सोयाबीन के वायदा कारोबार में सोयाबीन के दामों में शुरुआती तेजी आई। हालांकि यह तेजी दूसरे दिन ही नहीं टिक पाई। सीबोट सोयाबीन वायदा ताजा सुधार के बाद भी तीन साल के निचले स्तर पर है। दरअसल अमेरिकी सरकार ने स्टॉक को लेकर अपना अनुमान बढ़ा दिया है। वैश्विक सप्लाई प्रचुर और सुगम रहने की उम्मीद से सट्टेबाज कीमतें गिरा रहे हैं। अमेरिकी कृषि विभाग यूएसडीए ब्राजील के विश्लेषकों ने 2023 से 24 में ब्राजील में सोयाबीन फसल के उत्पादन अनुमान में कटौती की है। फिर भी यह बीते साल से बेहतर है। यूएसडीए ने सोयाबीन के अंतिम स्टॉक का अनुमान बढ़ाकर 315 मिलियन बुशेल कर दिया है, जो जनवरी में 280 मिलियन बुशेल ही था। वैश्विक आपूर्ति बढ़ने की उम्मीद से सोयाबीन बाजारों में फिर से नरमी का वातावरण बनता दिख रहा है। Bureau report, Market Times TV.